Hello guys, welcome back to my channel and आज की वीडियो है class 9 chapter number 7 packing के उपर इस वीडियो में हम chapter number 7 की question answer NCRT solution को discuss करेंगे जो की है English reader beehive के book का chapter So NCRT solution इस वीडियो में discuss हो रहे हैं अगर आपने इस chapter को नहीं समझाए explain नहीं समझाए आप जा सकते हैं इस वीडियो के description box के अंदर आप वहाँ से जाके मैंने अपनी previous वीडियो का link डाल दिया है आप वहाँ से जाके visit out कर सकते हैं chapter number 7 के explanation पे So let's see the NCRT solution number 1 So आपके book का page number 89 है First हम उसे solve कर रहे हैं जिसमें हमें करना है 30 to 40 word में answer को solve Question number 1 is our How many characters are there in narrative? Name them, don't forget the dog हमें बोला जा रहा है कि character बताने के कितने use हुँ है narrative मतलब कि chapter में कितने characters हैं कितने living person हैं उनकी नाम बताने हैं और उसमें include होएगा dog भी dog को हमें नहीं भूलना है dog को मिला के कितने character हैं उनकी नाम बताओ So there are four characters in the narrative कितने character हैं? four Including the dog and first one is narrator narrator का नाम किया था? Jerome के Jerome George उनकी two friends थे narrator के two friends जिनका नाम था George and second one is Harris and the fourth one is dog जिसका नाम था मांटमरंसी Now second question Why did the narrator Jerome volunteer to do the pecking? So पूछ रहे हम कि जो Jerome था? So narrator था वो pecking की दौरान volunteer क्यों करना चाहता था? So our answer is the narrator felt that he know more about pecking than any other person Moreover he would get an opportunity to boss the job and George and Harris would do the job under his direction So pecking के तौरान Jerome जो था वो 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 जो था? ऐसा कौन कहता था? Jerome, narrator और वो क्या करवाना चाहता था? Boss की तरह rule चलाना चाहता था George and Harris पे अपने direction को follow up करवाना चाहता था किस से? George और Harris से और George और Harris इस जरोम के friend थे Two friend थे Our third question is How did George and Harris react to this? अब George and Harris का reaction किया था जब Jerome ने बोला था कि आप सारा का सारा मामला मेरो पर छोड़ दो मैं packing में सबसे best चूँ मैं सब कुछ कुछ कुद कर लूँगा ऐसा जब बोला था तो George और Harris का reaction किया था इस बात पे और जो George और Harris का reaction था वो जरोम को अच्छा लगा था उनका reaction ये पूछ रहे है Sovereign answer is George and Harris accepted the narrator's suggestion readily जैसी जरोम ने बोला कि आप एक काम करो सारा का सामरा मामला मेरो पर छोड़ दो आपके लिए अच्छा होगा तो जैसे उसने ऐसा बोला तो George और Harris ने बोला कि ठीक है आप सारा मामला खुद अपने उपर ले लो आप खुद ही सारी पैकेंग कर लो जब आप अपने आपको महान समझते हो तो आप सारा खुद कर लो ऐसा बोला और सारा का सारा मामला जैरोम के उपर छोड़ दिया और जो ये जैरोम था उसने इस बाट को गलत समझा उसको ये बात इरिटेट कर रही दी वो ऐसा नहीं चाहता था कि वो बहुत ही जल्दी मान जाए उसकी बात को और साहरा का साहरा पेकिंग का मामला मेरे उपर छोड़ दे उसने बोला तो था बड़ वो ऐसा नहीं चाहता था उसका इंटेंशन कुछ और था Question number 4 What was Jerome's real intention? When he offered to pack जब उसने बोला तो अब उसका intention क्या था? मैंने अभी आपको बताया था कि उसका Jerome का कुछ और इंटेंशन था अब यहीं पूछा है कि उसका intention, real intention क्या था? वो क्या बोलना चाहता था? उस line को बोलके कि आप सारा का सारा मामला मेरे उपर छोड़ दो बट वो कुछ और बोलना चाहता था उसने बताया भी था कि वो क्या बोलना चाहता है चैप्टर में तो देखते हैं वो क्या बोलना चाहता था? इस line को बोलके Jerome's real intention was to boss the job वो यह चाहता था कि वो boss की तरह उनसे काम करवाए बास की तरह Jerome अपना हुकम चलाए कि इस पे? George and Harris पे He wanted that Harris and George should work under his guidance and instruction वो चाहता था Jerome चाहता था कि Harris और George उसकी guidance और instruction को follow करे follow up करे उसकी बात को माने वो simply यह चाहता था कि Jerome जो है ना वो उनको बोलेगा कि आप ऐसा ऐसे packing करो और George and Harris उसके पीछे-पीछे उसकी guidance के अनुसार उसके packing में help कराएंगे ऐसा चाहता था But they accepted the proposal आप लेकिन क्या हुआ? उन लोगोंने तो बड़ी जल्दी मान लिया कि ठीक है आप सारा मामला मेरे उपड ले लो तो यह तो बाजी पलट गई उन्होंने बहुत जल्दी एसेप्ट कर लिया कि हाँ आप सारा मामला अपने उपड ले लो and set idle on the chairs comfortably और दोनों जाके अराम से कोने में कोई chair पर बैठ गया था and then कोई table के ओपर बैठ गया था दोनों जाके comfortably होके chair and table के ओपर बैठ गये थे और बिचायरा कोन फस गया? जरूम जरूम ने पेकिंग कर दी थी पूरा बैठ को शट कर दिया था and उसको बांद भी दिया था step मतलब होता है बांद देना बैठ को बांद भी दिया था then Harris ने क्या बोला था and जब Harris ने जब बैठ बंद हो गया था उसके बाद ही क्यों बोला वो इतनी देर तक वेट क्यों कर रहा था कि जैसी बैठ बंद होगा तो मैं उससे पूचंगा ये बाद then वो एरिट होगा वो ऐसा क्यों चाहता था so what answer is Harris asked the narrator to put the boots in the bag after strapping on the bag अब बोला गया Harris ऐसा उसने ऐसा बोला जैसी बैठ बंद हो गया जैरोम ने सारी पैकिंग खतम कर दी बैठ को बंद कर दिया then Harris ने बोला था कि क्या आपने मेरे जूतों को अप मेरे boots को अंदर रख दिया है बैग में पैक कर दिया है उसने ऐसा पूचा था और ये ऐसा इसलिए इसने पूचा जब उसने पैकिंग कर ली उसके बाद ही क्यों पूचा उससे पहले क्यों नहीं पूचा जब वो पैकिंग कर रहा था क्योंकि वो उसे इरिटेट करना चाता था उसका intention ये था कि वो इरिटेट करें नरेटर को Now the next question 6th one, what horrible idea occurs to Zerome a little later? कौन सा डरावना idea? horrible मतलब डरावना idea Zerome के mind में आया थोड़े देर के बाद our answer is, Zerome was going to close the bag after putting the boots in it he suddenly thought of his toothbrush while traveling he must needed a toothbrush which he packed in the bag now he had to search for it in the bag अब क्या हुआ, Jesse Harris ने बोला था ना कि मेरे जूतों को क्या तुमने अंदर रख दिया तो Zerome ने reply करा था कि अरे मैं तो भूल गया रखना then उसने वापिस से back को होला था फिर उसके अंदर उसके जूतों को डाला, boots को डाला then उसे जैसी बंद करने जा रहा था ना तो उसकी दिमाग में एक horrible idea आया कि क्या उसने अपने toothbrush को कि Zerome ने अपने toothbrush को अंदर pack कर दिया है उसकी दिमाग में ये idea आया क्योंकि जब भी वो traveling करता है ना तो उसकी दिमाग में चलता ही रहता है कि क्या उसने अपने तूथब्रश को अंदर रख दिया है या नहीं रखा है क्योंकि उसके तूथब्रश उसे काफी ज़्यादा हॉंट करता था महलब कि काफी ज़्यादा दरा देता था क्योंकि उसको तूथब्रश की काफी ज़्यादा आदत सी थी उसको तूथब्रश की आ तो वहाँ पर जाके उसे toothbrush में लेना वो खाना कैसे खाएगा तो वो ये सोसता था कि मैं अपने tooth brush को भूलना जाऊँ और अगर भूल जाता था तो railway station जब पहुच जाता था तब उसे याद आता था कि उसने आपने tooth brush को तो रखाए नहीं वह वापस जाता अपने घर पे अपने रुमाल में उसे बांद के अपने टूथब्रश को अपने जेम में रखके वापस रेल्वे स्टेशन आता था उसकी काफी लब भी जड़नी थी आपको बढ़ना पड़ने का शेप्टर को अगर आपने पढ़ा है तो आपको पता होगा ना कोशनिमर सिवन वियर जे जरोम फाइनली फाइन टूथब्रश जरोम ने अपने तूथब्रश को कहां पे ढूंडा था कहां पे उसकी तूथब्रश को मिला था जरोम ने वैसे तो रख दिया था अपने तूथब्रश को बैक के अंदर देन बैक के अंदर रखने के बा Zaroom ने अपनी पूरी कोशिश करी ती तूथप्राइश को fine करने की बत ऐसा नहीं हो पाया उसको नहीं मिल रहा था अपना टूथप्रश he unpacked the bag but could not find it उसने वापेस से pack करा then unpack करा बारबर होई की कर रहा था ताकि उसको अपना toothbrush मिल जाए but उसे नहीं मिल रहा था he put the things back one by one उसने वापेस से last time क्या हुआ वापेस से वो एक ही करके अपने समान को वापेस से अंदर रखने गया अंदर कहां पे packing bag था उसके अंदर रखने गया then एके करके उस समान को उपर उठाता everything up and shook it then उसे हिलाता shook मतलब हिलाना उपर उठा के हिलाता कि काई उसके अंदर तो नहीं चला गया मेरा toothbrush ये देखने के लिए उससे उपर उठाता देन हिलाता at last he found it inside a boot then उसे आखिर मिचा के कहां पे मिला था boot के अंदर Harris के boot के अंदर उसका toothbrush चला गया था now next question is why did Zerome have to reopen the packed bag Zerome को वापेस से अपना packing करने के बाद bag को खोलना क्यों पड़ा उनने जब वापेस से सारा pack कर दिया था then Zerome को वापेस अपना bag repack क्यों करना पड़ा our answer is Zerome packed his spectacles in the bag अब क्या हुआ था Zerome ने अपने चश्मे को बैक के अंदर pack कर दिया था so he had to reopen the packed bag फिर उसे क्या करना पड़ा अपने चश्मे के लिए वापेस से उस बैक को खोलना पड़ा then उसने खोला उस चश्मे को निकाला उसे वापेस से री पैक करा काफी लंबी लंबी जॉर्णी कर दी थी 9th question What did George and Harris offers to pack and why George and Harris ने packing के दौरान पे क्या offer किया था मतलब कि क्या बोला था और क्यों बोला था so our answer is George and Harris offers to pack the hamper because they wanted Zerome to take some rest they decide to pack the rest of things themselves पैकिंग करने के बाद George and Harris ने बोला कि हमने तो hamper रखाई नहीं हम उसे रखना भूल गए है तो आप क्या हुआ hamper कौन रखेगा सारी की सारी पैकिंग इतनी ज़र से तो Zerome कर रहा है narrator कर रहा है तब वो काफी ज़्यादा ठग गया था काफी ज़्यादा फील कर रहा था कि मैं काफी ज़्यादा टाइडी हो गया हूं ठग गया हूं काफी ज़्यादा लेजिनेस वाला फीलिंग आगी थी Zerome के अंदर नरेटर के अंदर तो अब वो काफी ज़्यादा टाइडी हो गया था अब क्या होगा जब हैंपर पैक करने की बारी आएगी तो उसने बोला कि नरेटर Zerome को थोड़ा सा रेस्ट कर लेना चाहिए किसने बोला George and Harris ने बोला कि आप थोड़ा रेस्ट कर लो हम हैंपर खुद पैक कर लेंगे themselves मतलब खुद कर लेंगे George and Harris अब हैंपर को पैक करेंगे अब जितने भी चीज़े उसके अंदर बचेंगी अब कौन पैक करेगा George and Harris किसका टाइम ओवर हो गया Zerome का Zerome ने अब सारी पैकिंग कुद कर ले थी तो अब Zerome नहीं करेगा अब कौन करेगा George and Harris अब रेस्ट करने चला गया Zerome अब हैंपर पैक करने के दौरान George और Harris ने काफी ज्यादा बेवकूफी वाली चीजे करी थी काफी ज्यादा फणी चीजे भी थी बट वो बेवकूफी भी थी उनकी बेवकूफी थी और वो काफी हसी भी दिला रही थी अब बताना है हैंपर पैक करने के दौरान उन्होंने क्या क्या करा था जो काफे जादा बेवकूफी भी थी, प्लस हसा बीरी थी, कौन-कौण सी स्टेट्मेंट ट्रू है, फर्स्ट है हमारा, दे स्टार्ट रिद ब्रेकिंग अ कप, उन्होंने क्या स्टार्ट कर रहा था, जब उन्होंने हेमपर को पेक कर रहा था, तो उन्होंने किस से start करा था एक cup को तोड़ कर क्या ये सही है second one is they also broke a plate उन्होंने एक plate को भी तोड़ दिया था they squished a tomato उन्होंने tomato को squished कर दिया था मिला दिया था मिचकार दिया था मतलब कि काफे ज़्यादा पिचका दिया था आप कह सकते हैं and fourth one is they trod on butter उन्होंने बटर के उपर पैर रख दिया था step down trod का meaning होता है step pair रख देना they step on a banana उन्होंने बनाना के उपर भी पैर रख दिया था sixth they put things behind them and could not find them वो अपने पीछे उठा के चीजों को रख देते देन उसे भूल जाते कि उन्होंने कहां रख है देन उसे find नहीं कर पाते seventh is they stepped on things वो काफी जादर सभी समानों पे अपने पैर रखे जा रहे थे they pack the pictures at the bottom and put everything on the top उन्होंने pictures को नीचे रख दिया और भारी भारी समानों को उपर रख दिया ninth they upset almost everything उन्होंने काफी जादर समान को ऐसे उन्हों की फैलासा दिया था काफी बस्सुरा मतलब की आप बोल सकते हैं काफी जादर गंदा कर दिया था काफी untidy way में उन्होंने काम करा 10th they were good at packing आप ओल्रेंट की वो दोनों काफी जादा अच्छे packing कर दे थे अलब कि good packers थे तब देखते हैं इन में से कौन से statement नहीं बोले गए फर्स statement हमारा सही था कि उन्होंने पैकिंग के दोरान सबसे पहले क्या करा था कि कप को तोड़ दिया था थर्ड सही था उन्होंने टमैटो को स्क्वेश कर दिया था मिचखा दिया था या फिर तोड खो कि करे तो तो सकते नहीं मेटो और यह आप बोल सकते ह। उसको मुझे प्रेस करके दबा के फैल करना गता था है। उन्होंने Johnson के ऊपर पाह रखती था। उन्होंने अपने चीजों को पीछे रख दिया दैन उसे फाइंड करने की बारी आती तो उन्हें दूर नहीं पाते थे सेवन्त भी ठीक है कि वो बार बर सभी समानों पर पैर रखते थे सभी चीजों पर पैर रखते थे ना वर निक्स्ट कुश्चन What does Jerome say was Montmorency ambition on a life? What do you think of Montmorency and why? Jerome ने क्या बोला था कि Montmorency का life में ambition का है उसके life में goal का है वो इरादा क्या था Montmorency का अपने life में Jerome ने क्या बताया? And आप क्या सोसते हो कि Montmorency कैसा था और क्यों था? मालब कि उसके बारे में क्या सोसते हो और क्यों सोसते हो? आप यहां से माग कर ले ना वो छोटा सा लिटल डॉग था जो काफी ज़्यादा आप बोल सकते हैं परिशान करता था लोगों को जो भी काम कर रहे होते थे उनके काम के बीच में अपने टांग गड़ा देता था उनको काफी ज़्यादा परिशान कर देता था इस हद तक परिशान कर देता था कि उनके सर पे चीजे उठार के मारे उनको गालिया दे ऐसा परिशान करता था वो लोगों को Whenever he would get bored, he would come in between the walk and try to get involved. जब ये मांटमरंसी bored होने लगता था, तो वो जाता, जो काम कर रहे होते थे person, उनके बीच में जाके उनको परिशान करने लग जाता था, ताकि वो bored ना होए. And then, he never meant trouble intentionally. वो ये नहीं चाहता था कि वो लोगों के बीच में trouble create करे, परिशाने create करे, बट वो क्या करे, वो bored होता, then वो आता, then लोगों को परिशान करता, but people shouted him or throw things at his head. But क्या होता था, जो people जिसको वो परिशान करता था, वो उसके उपर चिलाता, उसे गालिया देता, और उसके सर पे कुछ ना कुछ फैक के मारता. He would then get tired and hurt, वो फिर थक जाता और काफी जादा दुखी हो जाता था, उसको काफी जादा चोट लग जाती थी, and would go back to his place and sit, then वो अपनी जगे पर जाता और बैठ जाता वापिस से. The narrator called this the fulfillment of his conscience, अब जो narrator था, वो क्या कहता, कि काफी जादा, मतलब कि लोगों को परिशान करता था, उनको उत्साता कि वो उन्हें मारे, उनको गालिया दे, मतलब कि मॉन्ट बढ़निसी एक ऐसा कुद्धा था, mischievous behavior वाला कुद्धा था, irritate करने वाला कुद्धा था, and काफ ही जादा लोगों को परिशान करता था, अपने फायदे के कारण, क्योंकि वो बोर वाता था, देन वो लोगों को परिशान करता था उसकी बोरियत खतम करने के लिए, next question, discuss in groups and answer the following question in two or three paragraph, अब बोला है कि ग्रूप में discuss करो और two or three paragraph में answer दो, hundred to one fifty word के अंदो, first one is of the three, Jerome, Harris and George, who do you think is the best and worst packer, इन तीनों की बीच में से सबसे अच्छा पैकर और सबसे खराब पैकर कौन है, support your answer with detail from the text, अपने answer को ऐसा बनाओ कि वो काफी जादे डिटेल में हो और text में लिखके बताओ, okay, so मैंने answer लिखा है, I believe Jerome was the best packer, हम सोचते हैं कि Jerome काफी अच्छा पैकर है, क्य क्योंकि उसने इतनी problem को create नहीं करा था, जितनी की Harris और George ने कर दिया था, Harris और George काफी जादा परिशानी को create कर रहे थे, बट Jerome ने इतनी परिशानी create नहीं करी थी, he packed everything cementously, जो Jerome था, उसने सारे packing काफी जादा अच्छे से कर दी थी, बट वो कुछ ना कुछ भूल जाता था, कोई बात नहीं, उसने कुछ चीजे तोड़ी भी नहीं थी, ना किसी पेपैर रखता ना कुछ और किया था, George ने काफी जादा trouble मचा दी थी, काफी जादा परिशानी create कर दी थी, बट ऐसा Jerome ने नहीं किया था, अपने packing के रहे ना, बट अनली इशू वस जी फ्रोगेट अबाव द आइटम सी पेक्ट एंड वेर रेकिप दम, उसका स्रिफ एक ही इशू था कि वह समान को रखके भूल जाता था, दैन उससे fine नहीं कर बाता था, बाकी वह कुछ भी नहीं कर रहा था, He took time packing, but the job was done well, Harris and George were messed up, Harris और George काफी ज़्यादा समान को फिला देते थे, उनको create कर देते थे, काफी ज़्यादा mischievous behavior वो भी कर रहे थे, Harris squeezed the tomato by replacing them over the strawberry jam and the butter was wasted because of their carelessness, Harris और George ने क्या करा था, tomato को squish कर दिया था, then strawberry jam को क्या करा था, tomato के उपर रख दिया था, और butter के उपर काफी ज़्यादा पैर रख दिया था, then उससे waste कर रहे थे, butter को waste कर रहे थे, क्योंकि ये सब उनकी carelessness की वज़े से हुआ था, काफी ज़्याद आल सी पन उनके अंदर भरा हुआ था, next question, how did Montmorency contribute to the pecking, Montmorency का contribution बताओ, pecking के दौरान, Montmorency was a joyful dog and he loved creating trouble, Montmorency काफी ज़्यादा enjoyable और joyful dog था, और वो परसंद कर जा था, कि लोगों के बीच में, वो trouble create करे, परिशानी को create करे, जो भी उसके around थे, उसके आस पास थे, वो काफे ज़्यादा लोगों को, ट्रायरिसम मतलब की काफे ज़्यादा टायर कर दाता था और काफे ज़्यादा प्रिशान उसा देता था कि उसे मारे, he said on the things that were meant to be packed, जब पैकिंग करने की कोई चीज के उपर बैट जाता था, then जब पैकिंग करने की बारी आती उस समान क तो उसके उपर से उठता नहीं था, और जब उसे मार खाना पड़ता, तब वो जाके उसके उपर से उठता था, he played with the lemons and got into the hem, अब क्या होता, वो ने लेमन के साथ खेलने लग गया था, लेमन के साथ कैसे खेलता था, लेमन को रेट समझ लेता था, चूहा समझ लेता था, दन उसे मारता था, किसके अंदर जाके, हमपर के अंदर जाके, he act to kill three of them, दन उसने तीन लेमन को चूहे समझ के मार भी दिया था, he tried to create trouble when he would notice everyone around him busy, जब उसके आसपास के लोग busy हो जाते थे, तो वो create करना चाहता था, trouble को, परेशानी को बढ़ाना चाहता था, जब आसपास के लोग busy होते थे, the narrator called his act the fulfillment of conscious, narrator ने क्या बोला कि उसके जो act है, जो जो ऐसे काम करता है, वो काफी ज़्यादा mischievousness है, काफी ज़्यादा irritate करने वाली समान, चीजे है, मादब कि मौट पोर्रस की एक तरीके से पागल कुता समझता था, narrator, zero, okay, next question, do you find this story funny, क्या तुमें य numerous element in it, इसके अंदर कितने सारे element थे, उसे बताओ, pick out at least three, तीन को pick out करो, only three समान बताने को बोले हैं, जो इस story के अंदर use हुए है, think about what happened, बता, सोचो की क्या हुआ होगा, as well as how it is described, okay, हम describe भी कर देंगे, हमने बोला, yes, this story is a funny one, ये काफी ज़्यादा story funny थी, क्योंकि वो काफी ज़्यादा mischievous behavior था, काफी ज़्यादा लड़ भी रहे थे, काफी कुछ हो रहा था, the myth that is created when the friend packed for the trip is amazing to watch, जब वो पेकिंग कर रहे थे, उनकी friend packing कर रहे थे, George and Harris, उनकी packing के दौरान हमें काफी ज़्यादा अच्छा लगा, मलब की काफी ज़्यादा वो परिशानी को, ट्रॉबल को create कर रहे थे ना, तो हमें ये देखके काफी अच्छा लगा, the first humorous incident is when the whole matter of packing is left the shoulder of Zerome, when all the wanted to do was to supervise the work, जब Zerome चाहता था कि वो supervise करे अपने work को, अपने work को boss की तरह handle करे, but क्या हुआ, कि Harrison George ने भोचलती बोल दिया, कि आप सारी packing अपने उप के काफी अच्छा लगा, मलब की हसी आई, the second one is when Harris sat on the butter, जब Harris ने अपने पैरक दीचे बटर के ओपर ये काफी अच्छा लगा, मलब की फनील हुआ था हमारे लिए, placed on the chair by George, और उसी के ओपर George चेर पर बैठ गया था, they walk around the whole room to search for packing, उनने पूरा रूम को छान मारा था, करने के लिए, which was finally discovered on Harris back, और वो कहाँ पे मिला था then, Harris के पीछे, the third moment, third moment बोला, is when Montmorency's came, is when he want to someone stumble over him, जब Montmorency काफे चादे लोगों को परिशान कर रहा था, irritate कर रहा था, third one हमें वह अच्छा लगा था, he pretended that the lemon were reds and played with them, जब Montmorency ने सोचा था कि lemons को उसने reds माल लिया चूहा माल लिया था, then उसके साथ खेलने लगया था, और उन में से तीनों को, तीन lemons को killed कर दिया था, मार दिया था, ये भी काफे ज़ादा हसाने वाली बात थी, मतलब कि हमने तीन बताया हैं ऐसे किससे जो हमें काफे ज़ादा हसा रहे थे, वैसे तो बहुत सारे हैं, कॉलम A से कॉलम B तक, तो कॉलम A is our here, okay, second column, eighth, okay, our answer is here, slaving का हमने match करा है, working hard, slaving का मतलब होता है, काफे ज़ादा hard working करना, चार्ज मतलब, complete confusion and disorder, complete confusion में काफे ज़ादा confusion को create कर देना, and disorder में, रमेज मतल सर्च for something by moving things around hurriedly or carelessly, किसी समान को ढूणना, और काफे जल्दी में ढूणना, और careless way में ढूणना, Scrap out, remove something from inside, another thing using a sharp tool, किसी नुकीले से समान को use करके किसी जीच को अंदर से बहार निकालना, Stumble or Trumble him, fall, गिर जाना, step away cardly, while walking, किसी चीज के ओपर पैरक देना चलते समें, उसे बोलते हैं, Stumble or Trumble into, accomplish, finish successfully, काफे ज़ादा successfully finish हो जाना, अचीव कर लेना, किसी चीजों को, Uncanny, Strange, Mysterious भी बोल सकते हैं, Strange भी बोल सकते हैं, मिस्टीरियस भी बोल सकते हैं, जो काफे ज़ादा difficult हो, explain करने में, To have or get into a row, a query or an argument, काफे ज़ादा argument करने हैं, उसे ही को बोला गया है, Now, अब हमें fill in the blanks हैं, column A, Okay, हमें fill in the blanks करना है, phrases हैं, उसको include करके, Paragraph है, traffic exam, during power cut, when traffic light go off, there is utter dash at crossword, यहाप एक वर्ड भरना पड़े का, phases को ढूंके, drivers at the confusion by dash over there, right of way and nearly comes to blow, full stop, Sometime passes by, अब यहाप पे हमें एक और blanks है, Seeing a few police man dash at regulating traffic, step it into help, this gives them a feeling of having dash something, Okay, अब हम बढ़ देते हैं, phases से इने, answer मैंने यहाप पूरा mention कर दिया है, आप यहाप पर पढ़के खुद कर लेना, Okay, Next question देखते हैं, Question number 3 है हमारा, look at a sentence below, इंसेंटेंस को देखो, Notice that the verb, verb को notice करो, Are the all in their bare form, इसारे correct हैं या नहीं, यह सब मलब की बतारा हैं हमें, Simple command, stand up, put it here, direction, मलब की, इस question पूरा इतना है, और इसके answer देख लेंगे हम, आपके book में भी mention होगा, इसलिए मैं नहीं पढ़ रही, आप अपने book से भी पढ़ सकते हैं, And then आपको पता थो होगा, इनकी meaning, काफी easy way में easy language है, Ingredient, okay, Okay, so यहां से real question शूरू हो रहे है, Two command to your partner, अपने partner को दो command, Sit down, stand up, बैठ जाओ और खड़े हो जाओ, Two doors and two doors to a new student in your class, Okay, new student को कैसे करेंगे, Okay, submit your work regularly, हम बोलेंगे, Submit, अपना काम को regularly submit कर देना, Ask teacher for help, अपने teacher से पूछो help के लिए, Ask, मतलब पूछना, Don't, avoid using vulgar words and being rude to anyone, Avoid करो किसी चीज़ बहर को vulgar करना, And then rude, मतलब कि काफी दाद गुस्से में हा जाना, किसी के साथ ये भी avoid करना है, Avoid bringing electronic to class, Electronic मतलब कि, जिसमें electric की जरूरत हो, ऐसी समान को लाना, Class में avoid करो, ये दोनों avoid के लिए है, और ये दोनों करना है, Does मतलब करना, मतलब कि, इसको follow करना है, और इसको avoid करना है, 3rd one is direction to get to each other house, Direction बताना है, रास्ता बताना है, माहो इस 10 minutes, मेरा घर 10 minutes की दूरी पे, राइट फॉर्क आदा में रोड, मैं अपके किसी को रास्ता बताते हैं, वो बोला किया है, इंस्ट्रक्शन देना है, जब हम डान्स कर रहे होते हैं, एक्सराइस कर रहे होते हैं, या फिर किसी चीच को cooking कर रहे होते हैं, lift your chin up, अपने chin को ऊपर करो, chin मतलब होता है थोड़ी, जो आपके lips के नीचे होता है, वो बला पाट, exhale और hold the posture for at least 3 minutes, इंस्ट्रक्शन दे रहे हैं, कि आप dancing की समय या फिर exercise की समय या फिर cooking की समय आपको क्या क्या करना चाहिए, इंस्ट्रक्शन देना, the table below has some proverb, ये table दे रहे हैं हमें नीचे, proverb में telling you what to do and what not to do, तो हमें बता रहे हैं कि हमें क्या करना चाहिए और क्या नहीं करना चाहिए, fill in the blanks and add few more such proverbs to the table, ओके हमें थोड़े और words को add करना है, positive और negative, वो बलब कि ये करना चाहिए और ये नहीं करना चाहिए, अपना answer है ये, लोग before you leave, positive, leave and let leave, morning show the day, keep all things in apple pie order, negative head, don't make a mountain out of a molehill, don't pull all your eggs in one basket, don't believe in all and sundry, okay, sundry, keep all things in, okay, ये तो होगया न, keep all things in apple pie order, ये हमें करना चाहिए, ये नहीं, don't count your eggs before our h2, take God was a man's father, don't act before thinking, Gandhi died in hardness, don't keep your father in the dark, okay, ये राइटिं के ओपर है कुछ पर है कुछ पर नमा 92 पर है, कुछन है, first pack, all everything, especially the ones that you don't need, right away, then pack the liquid crockery, pack it in bubbles, wrap our newspaper to avoid breakage, try to pack all the uphols together in a sexable way, this help you won't have to go through everything to find them, मतलब कि आपको एक paragraph लिखना था तो मैंने यहापर अंसर दे दिया है, आप यहाँ से note down कर लेना, मतलब कि आपको यह याद करना जरूरी नहीं है, यह ऐसा कुछ आता नहीं, कॉशन पेपर में, पर फिर भी यह अपकी बुक में था, इसले मैंने सॉल्फ करके दिखा दिया है, ऐसी कुछ नहीं है कि आयाएग आपके बुक में, यही तक आपके बुक में कॉशन, मैंने कम्प्लीट करा दिया है, आप यहाँ से note down कर सकते हैं, और मैंने कॉशन नहीं से को समझा दिया है, एक्स्प्लीट कर दिया है, अच्छे से, आप वहाँ से भी समझ सकते हैं, ओके, आज की वीडियो यहाँ तक, अब मिलती हैं मैं आपसे अपनी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए, तक की तक की वीडियो,